Face of the week कार्यक्रम में आज हमारे साथ हैं एक खास शख्सियत, मध्य प्रदेश में स्कूल शिक्षा एवं सामान्य प्रशासन मंत्री इंदर सिंह परमार जी, और हम उनसे जानेंगे मध्य प्रदेश में सरकार के स्तर पर शिक्षा को लेकर क्या गुणवत्ता लाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, क्या किस तरह से नए बच्चे जो हैं, जो जिनसे भविष्य बनता है देश का, वो किस तरह से संवारे जा रहे हैं मध्य प्रदेश में और क्या आगे तैयारियां की जा रही हैं। परमार साहब, आपका स्वागत है फेस ऑफ the week कार्यक्रम में।
नमस्कार, धन्यवाद आपको।
अभी शिक्षा की जब बात होती है मध्य प्रदेश में तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत लेकुना बहुत सारी चीज़ें पिछले समय में सामने आई हैं, और लेकिन अब जो नई शिक्षा नीति आने वाली है वो अब उससे बच्चों को क्या नया मिलने वाला है और क्या किस तरह से गुणवत्ता की बात सामने आने वाली है।
नई शिक्षा नीति जिस तैयारी के साथ में तैयार करने में समय लगा और उसके लिए मेहनत की है, शिक्षक, शिक्षाविद और देश के तमाम सारे लोगों के प्रयास से एक ज़बरदस्त शिक्षा नीति बनकर तैयार हुई है। अब उसका क्रियान्वयन का जो भाग है वो सब राज्यों को करना है, लेकिन मुख्य तीन बातें इसमें महत्वपूर्ण हैं। भारत केंद्रित शिक्षा, यानी भारत का प्रगटीकरण उस शिक्षा में होगा। दूसरा, गुणवत्ता युक्त शिक्षा, गुणवत्ता का, और ज्ञान आधारित शिक्षा। इन तीन बिंदुओं के इर्द गिर्द पूरी व्यवस्था सारी की गई है। और कुल मिलाकर के भारत ने जो अंग्रेजों के कारण से, गुलामी के कारण से अपना कुछ खोया था, और विशेषकर अंग्रेजों ने शिक्षा में इस प्रकार तोड़ा मरोड़ा था कि इस देश के लोग गुलाम मानसिकता से बने के बने, हमारा कुछ अच्छा है ही नहीं, ये भाव जनरल समाज में पैदा हो जाए तो उनको लगता था कि ये भाव पैदा हो जाएगा तो लंबे समय तक हम इस देश में राज्य स्थापित कर पाएंगे। और इसलिए उन्होंने योजनाबद्ध तरीके से शिक्षा के साथ खेल खिलवाड़ किया था, छेड़छाड़ की थी और हमारी शिक्षा व्यवस्था को नष्ट की थी। आज़ादी के बाद में सबको अपेक्षा थी कि शिक्षा नीति में अमूलचूल परिवर्तन हो जाएगा। सरकारों ने कि दो बार आयोग बनाए हैं, दो बार पहले भी नई शिक्षा नीति का ड्राफ्ट बनाया है, लेकिन उन पर क्रियान्वयन का जो पक्ष कमजोर था उसके कारण से हम शिक्षा में भारत, स्वतंत्र भारत के लिए जो शिक्षा होनी चाहिए थी उसके अनुकूल शिक्षा व्यवस्था हम दे नहीं पाए। इसलिए कई बार हमको शिक्षा व्यवस्था में अंग्रेजों द्वारा प्रतिपादित शिक्षा पद्धति ही चलती आई ऐसा दिखता है। अब इसको बदलना बहुत जरूरी था, लेकिन अभी जो नई शिक्षा नीति में मंथन हुआ, दुनिया का सबसे बड़ा मंथन हुआ है, उसमें जो चीज़ें आई है, निकल कर जो मंथन से आया है, मैं समझता हूँ पूरे देश के लोगों ने उसका ज़बरदस्त स्वागत किया है। और इसलिए अब सब राज्यों को ऊपर है कि सब राज्य उसका क्रियान्वयन, भारत सरकार भी क्रियान्वयन ठीक दिशा में कर रही है, राज्यों को भी कहा कि भाई आप भी इसका ठीक क्रियान्वयन करें। इसलिए मध्य प्रदेश ने तो हमने एक टास्क फोर्स का निर्माण किया, उच्च शिक्षा में भी किया और स्कूली शिक्षा में भी किया, ताकि शिक्षा का बारे में कोई निर्णय करने का विषय बने, तय करना हो कैसे क्रियान्वयन होगा तो शिक्षक और शिक्षाविद करें। दुर्भाग्य से हमारे देश की व्यवस्था ऐसी हो गई कि हर विषय का एक्सपर्ट एक तरफ होता है और निर, नीति निर्धारक दूसरे प्रकार के लोग होते हैं, और जब तक एक्सपर्ट यानी जो उसमें खपता है, जीवन देता है, जिसको प्रत्यक्ष अनुभव है पढ़ाने का, वो जब तक शिक्षा के निर्माण में, नीति बनाने में या क्रियान्वयन के पार्ट में शरीक नहीं होगा, सम्मिलित नहीं होगा, तब तक कोई भी शिक्षा व्यवस्था परिपूर्ण नहीं हो सकती है। लेकिन हम ये करने जा रहे हैं कि हम शिक्षकों के और शिक्षाविदों के द्वारा पूरे राज्य की जनता से भी, विद्यार्थियों से भी, शिक्षकों से भी, शिक्षाविदों से भी, सभी प्रकार के लोगों से, पत्रकारों को भी हमने जोड़ा है, सब लोग मिलकर के एक अच्छा सुझाव उसमें दे और हम अच्छा क्रियान्वयन का पक्ष को लगातार उसकी मॉनिटरिंग भी करेंगे और राज्य में अच्छी व्यवस्था जैसी देश की अपेक्षा है, जनता की अपेक्षा है, उस अनुरूप हम शिक्षा की व्यवस्था को ठीक ढंग से ला, ऐसी हमारी सारी तैयारियां चल रही है। विशेष रूप से नई शिक्षा नीति में पूर्व प्राथमिक पर जोर दिया गया है। छठी क्लास से व्यावसायिक शिक्षा का समावेश किया गया ताकि आगे जाकर के लोगों को हुनर मिल जाए। फिर टीचर एजुकेशन, अभी तक विद्यार्थी के बारे में विचार थोड़ा बहुत करते थे, लेकिन टीचर एजुकेशन, शिक्षक कैसे होना चाहिए और शिक्षक का व्यवहार, आचरण, उसकी योग्यता एक विद्यार्थी के जीवन में कैसे प्रभाव छोड़ती है, ये शिक्षक को एहसास होना चाहिए। शिक्षक केवल शासकीय नौकरी करने वाला एक कर्मचारी नहीं है। शिक्षक हमारे देश की मान्यताओं के अनुसार राष्ट्र निर्माता है, एक अच्छे व्यक्ति का निर्माण करता है और अच्छा व्यक्ति यदि बनता है तो देश के लिए, समाज के लिए काम करने वाला देशभक्त नागरिक बनता है। इसलिए अच्छे नागरिक निर्माण करने का काम शिक्षा का है और शिक्षक उसके लिए प्रेरक का काम करते हैं।
मंत्री जी, आपने कहा नई शिक्षा नीति में सबसे पहला जो फोकस है वो भारत का प्रकटीकरण हो, ये उसमें एक समाहित किया जाएगा। मतलब जिस तरह के जो आरोप लगते हैं जब जब भाजपा सरकारें आती हैं कि क्या मतलब जो भाजपा आरोप लगाती रहती है कि वामपंथीकरण था शिक्षा का, आप कह रहे हैं अंग्रेजी जो शिक्षा व्यवस्था थी उससे आज़ादी की बात है, तो इस तरह मतलब एक जो राष्ट्रभक्ति वाली जो भावना है वो पैदा करने की एक कवायद है क्या इसके जरिए?
देखिए, भारत का गौरवशाली इतिहास रहा है।
और इसलिए भारत को लोग विश्वगुरु कहते थे, भारत को लोग सोने की चिड़िया कहते थे, भारत को सामर्थ्यवान शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में जाना जाता था। और जब इस प्रकार से जाना जाता था, मतलब हमारी कुछ अच्छाई तो थी ना। आज हम इतिहास में देखेंगे, बड़े बड़े लोग उदाहरण देते हैं तो किसी विदेशी का उदाहरण दे करके पेश करते हैं। भारत के पास जैसा कोई हीरो नहीं है। भारत के लोगों ने अपनी मातृभूमि के लिए, अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए कुछ करा ही नहीं है। इस प्रकार का बनाकर दिखाते हैं, वो खोज ही नहीं करते हैं। यहाँ तक कि आज़ादी के आंदोलन को भी जो अच्छे पृष्ठ थे, केवल जो कुछ जेल गए, कुछ गए, कुछ करा, उसको दिखाने का काम किया। बाकी जो अप्रत्यक्ष रूप से आज़ादी के आंदोलन में जिन्होंने स्वदेशी के आंदोलन को बढ़ाया, एक गांव में मेहनत कर मजदूरों ने, किसानों ने उस आंदोलन को काम दिया, वो भी हमारे इतिहास से ओझल कर दिया गया। ऐसी सब बातें भारत के महापुरुषों के बारे में अपमानजनक विषय, भारत के समाज के बारे में अपमानजनक विषय, यदि ये सब करना हमको पड़ रहा है तो उसमें गलत भी क्या है। हम अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए और अपने विद्यार्थियों को सही जानकारी देने के लिए हम इतिहास और सारी चीज़ों में यदि आवश्यक संशोधन करना पड़ा, ठीक पढ़ाने की व्यवस्था करनी पड़ी, तो उसमें हम दूसरे लोग जो भी कहेंगे उसकी हम चिंता नहीं करेंगे, क्योंकि ये भारत केंद्रित है और भारत किसी एक राजनीतिक पार्टी का नहीं है, भारत किसी एक दल का नहीं है। इस देश की परंपरा, इस देश की मान्यताएं हजारों साल के जीवन जिन लोगों ने बिताया इस धरती पर, उन लोगों ने इस मिट्टी के साथ जैसा व्यवहार किया है और इसलिए उनकी एक संस्कृति निर्माण हुई है, एक सभ्यता निर्माण हुई है। उस सभ्यता के लिए हम यदि काम करते हैं तो उसमें कोई गलत नहीं समझते।
बहुत मतलब जो आरोप हैं वो कहीं ना कहीं उनसे कोई मतलब नहीं है।
नहीं, आरोप से कोई हो तो बेबुनियाद है।
याद
जो देश जो देश के खिलाफ काम करने वाले लोग हैं, जो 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 विदेश जो विदेश जो विदेशी फंडिंग से काम करते हैं इस देश में, जो दू, दू, देश के दूसरे लोगों के लिए काम करते हैं, कभी कोई चाइना के लिए काम करता है, कभी कोई पाकिस्तान के लिए काम करता है, ऐसे कई सारे कम्युनिस्ट देश हैं जिनसे और प्रेरणा लेकर के इस देश में जो लोग काम करते हैं और यहाँ के समाज को भड़का करके इस देश में अशांति फैलाना चाहते हैं, उन लोगों के उपदेश हमारे ऊपर कोई असरकारक नहीं।
और कहीं ना कहीं एक आरोप ऐसा भी लगता है कि संघ, इसके जरिए संघ से जुड़े लोगों के चेहरे सामने लाने की कोशिश। कहीं कहीं जो भाजपा पे आरोप लगाए जाते हैं जब सरकारें बनती हैं कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय हों या मुखर्जी हों या ये ये सारे चेहरे भी सामने आएंगे इसके जरिए।
महात्मा गांधी का अर्थ चिंतन और देश के बारे में सोच, जिन लोगों ने महात्मा गांधी के उस एक शब्द को समझा है, राम राज्य, जब उनसे पूछा गया आज़ादी के आंदोलन के समय अंतिम चरण में कि बापू अब लगता है कि देश आज़ाद होने वाला है, आप कैसे राज्य की स्थापना करोगे, तो महात्मा गांधी ने कहा था मैं एक शब्द में कहता हूं कि राम राज्य की स्थापना। राम राज्य मतलब कोई आदर्श राज्य रहा होगा। महात्मा गांधी ने राम राज्य का कहा है और उस राम राज्य में सब चीज़ें समाये, स्वावलंबी गांव, हर हाथ को काम, हर खेत को पानी, सबको न्याय, समरसता युक्त समाज निर्माण करने का काम राम के राज्य में हुआ था। बगैर भेदभाव के राम ने राज्य स्थापित किया था। यदि इस राज्य प्रकार का राज्य स्थापित भारत में होता है उसमें गलत क्या है? और उसी प्रकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने भी एकात्म मानववाद की जो कल्पना की है वो एक मनुष्य खाली शरीर नहीं है, उसको एक हमारी संस्कृति सभ्यता के साथ जोड़ करके चलने वाला स्वरूप है। जो महात्मा गांधी ने कहा है उसी को पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने आगे बढ़ाया है। महात्मा गांधी के तो जो स्वप्न थे, जो विचार थे, बात की कांग्रेस ने बदल दिए गए, नहीं तो महात्मा गांधी के देश के मूल्यों के बारे में, देश के चिंतन के बारे में, देश के दृष्टिकोण के बारे में कोई मतभेद नहीं थे। लेकिन बाद में कांग्रेस ने उनके विचारों को अलग रख दिया और वोट बैंक की राजनीति के आधार पर देश का निर्माण करने लगे। और यदि कोई दूसरा व्यक्ति उनके जैसा मूल्यों पर चलने वाला होता है, और वो चाहे दीनदयाल उपाध्याय हो, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हो, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का भी देश की एकात्मता के लिए कश्मीर भारत के साथ आज है तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का बलिदान उसमें का भी उसमें हिस्सेदारी है। देश में स्वच्छ राजनीति यदि पैदा करने का किसी में जिज्ञासा पैदा की, लोगों में बहस भी छेड़ी है तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने छेड़ी है। इसलिए ऐसे महापुरुषों का भी कोई आता है, लेकिन उनके स्वयं के कोई नहीं है। इस देश की परंपराओं के जो विचार है वही दीनदयाल जी के विचार है, वही महात्मा गांधी के विचार थे, वही डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के विचार है।
मंत्री जी, आप स्कूल शिक्षा जैसे महत्वपूर्ण विभाग में हैं, समस्याएं बहुत हैं। चयनित शिक्षक जो हजारों की संख्या में हैं, तीस हज़ार चयनित शिक्षक हैं, चयनित हो चुके हैं, वेरिफिकेशन हो चुका है, लेकिन उन्हें नौकरी नहीं मिल पा रही है, नियुक्ति नहीं मिल पा रही है।
नहीं, जो चयनित शिक्षक है, हमने दो हज़ार अठारह में हमारी सरकार ने पॉलिसी बनाई थी, फिर दो हज़ार उन्नीस में उसकी परीक्षा हुई है। हम सबको मालूम है कि मध्य प्रदेश की सरकार सत्ताईस परसेंट पिछड़े वर्ग के आरक्षण के पक्ष में है।
लेकिन कुछ कोर्ट के निर्णय बीच में आ गए, उसके कारण हमको उसमें आगे हमने कदम बढ़ाने से रोका था, कोर्ट का निर्णय जल्दी आ जाए, लेकिन अभी कोर्ट के निर्णय की कोई संभावना नहीं बन रही, तो हमने मार्ग निकाला है। आगे आने वाले समय में हम आ, उन चयनित शिक्षकों का जितनी आवश्यकता है उनको हम नियुक्ति देने वाले हैं।
मतलब कोई चाय बेच रहा है, कोई ईंटें बना रहा है, अच्छे पढ़े लिखे बच्चे हैं ये, तो कब तक इनका कब तक ये उम्मीद लगा सकते हैं?
ये ठीक है। देखो क्या है, मेरा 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 ऐसा कहना है कि जिसका जो काम है, मेरा खेती का काम है, और यदि मैं गांव पे जाता हूं तो खेती में काम करता हूं तो इसको गलत नहीं समझना चाहिए। इसलिए जब तक हम कोई, और उसके बाद भी मैं तो कहता हूं कि नौकरी करने के बाद भी हमारा किसान का बेटा है तो खेती करना चाहिए। यदि उसका व्यवसाय ईंट बनाने का है तो अपने पिताजी के साथ सहयोग फिर भी करना चाहिए। इसलिए इस इस संदर्भ को इससे ना जोड़ा जाए। लेकिन हम बहुत जल्दी कोशिश कर रहे हैं, सारी जो बाधाएं हैं उनको हम तकनीकी कारणों से जो आई थी उनको दूर करके हम आ, अगले सत्र में उन सबको हाँ
मतलब ये होली में रंग अच्छे उनको
हाँ बोली मतलब अगला सत्र थोड़ा आगे पीछे कुछ हो सकता है, लेकिन हम अगले सत्र में जल्दी जल्दी करेंगे उसको।
जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। अब एक बार फिर जब गुणवत्ता की बात आती है तो फिर दिल्ली का नाम आ जाता है, केजरीवाल का नाम आ जाता है। आ, क्या मध्य प्रदेश के पास दिल्ली जैसे स्कूल नहीं है या हैं तो कब तक?
देखिए, दिल्ली ने केवल चौपन स्कूलों को सारे संसाधन लगाए हैं, लेकिन उसका प्रचार प्रसार खूब किया है और इस कारण से दिल्ली छोटा प्रदेश है, स्कूल कम है। हमारे पास एक लाख से अधिक स्कूल थे और एक लाख से अधिक स्कूल थे, आज भी निन्यानवे हज़ार स्कूल है। उन स्कूलों का विशाल संख्या हमारी जो है उसमें से हमने दस हज़ार स्कूलों को एक निश्चित टाइम पीरियड में अच्छे स्कूल बनाना। इस साल हम साढ़े तीन सौ स्कूलों को सर्व सुविधा युक्त बनाने जा रहे हैं। उनके चौपन स्कूल हमारे साढ़े तीन सौ स्कूल होंगे। वैसे भी हमारे जिला केंद्र के उत्कृष्ट विद्यालय बावन जिलों में बावन तो है ही, हमारे ब्लॉक स्तर पर एक उत्कृष्ट स्कूल, ऐसे बड़ी संख्या में हमारे तीन सौ पिचहत्तर के लग तीन सौ पैंसठ के लगभग तो ऐसे स्कूल चलते ही हैं जो थोड़े से परिवर्तन करने में दिल्ली के बराबरी की छलांग लगा सकते हैं। इसलिए हम उन सब स्कूलों में परिवर्तन करने जा रहे हैं और बहुत जल्दी हमको एक डेढ़ साल में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मध्य प्रदेश में भी शिक्षा विभाग का मिलेगा और उसके लिए हमने पूरी कार्ययोजना तैयार कर ली है।
इसके पहले आपके पहले कमलनाथ सरकार ने जीरो से बीस तक जहां बच्चे थे उन सारे स्कूलों को बंद किया था, मर्ज किया था और पंद्रह हज़ार करीब स्कूल बंद हो गए थे। क्या अभी भी ये प्रक्रिया जारी है?
नहीं, हम अभी इन दस हज़ार स्कूलों को जो चयनित किया है उसकी जो प्रक्रिया अपनाई है उसके कारण हम किसी स्कूल को बंद करने वाले नहीं हैं। आगे आने वाले समय में उसका निर्णय होगा, जब हमारे स्कूल अच्छे स्थापित हो जाएंगे, परिवहन की सुविधा उसमें हमारी पूरी करने की जो योजना वो पूरी हो जाएगी। उसके बाद यदि किसी स्कूल में चार बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, तो उस समय फिर पालकों से, अभिभावकों से चर्चा करके हम निर्णय करेंगे, लेकिन अभी हम कोई स्कूल बंद करने नहीं जा रहे
एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जब गुणवत्ता की बात आती है, या ठीक है दिल्ली एक छोटा सा राज्य है, मध्य प्रदेश बड़ा राज्य है, यहाँ आबादी भी ज़्यादा है, बच्चों की संख्या भी ज़्यादा है, लेकिन स्कूलों में शिक्षकों की बहुत ज़्यादा कमी है। करीब सत्तर हज़ार शिक्षकों की कमी ऐसा मध्य प्रदेश में है। और इस इसको कैसे पूर्ति हो पाएगी और कैसे जो है फिर जब तक शिक्षक नहीं होंगे तब तक गुणवत्ता का दावा कैसे किया जा सकता
हैं। हम जो हम जो ये स्कूल चयनित कर रहे हैं, उस स्कूल का चयनित करने के सिस्टम से हमारे पास कई जगह ज़्यादा शिक्षक है और कई जगह बहुत कम है। कांग्रेस की सरकार ने एक बड़ा काम किया था कि जब ट्रांसफ़र करें तो अलीराजपुर, झाबुआ, खरगोन सैकड़ों स्कूल शिक्षक विहीन कर दिए, एक भी शिक्षक उनमें नहीं है, है ना। लेकिन हम ऐसी गलती नहीं करने जा रहे हैं। हम बैलेंस बना करके और जहाँ जहाँ आवश्यकता होगी अभी जो शिक्षकों की हम भर्ती करेंगे नहीं, उनका उसमें समावेश करेंगे सबको, और हम कोशिश करेंगे कि हमारे पास जहाँ एक्स्ट्रा है उनको जहाँ कमी वाले स्थानों पर हम शिक्षकों को भेजने का काम करें।
है? मंत्री जी, आपकी <laughs> मैं बताऊं, जो जिन्होंने कांग्रेस सरकार में किया था वो भी आपके कलीग हैं अभी इस मंत्रिमंडल में, डॉक्टर प्रभुराम चौधरी वही शिक्षा मंत्री हुआ करते थे कभी कभी। इसको लेके कभी उनसे भी चर्चा होती है क्या?
ये चर्चा होती है, वो थे उनकी सरकार के समय, परंतु क्या होता है, कोई भी व्यक्ति है वो सरकार के मुखिया जैसा निर्णय करते हैं वैसा मंत्रियों को चलना पड़ता। आज हम अच्छी बात इसलिए सोच सकते हैं और कर सकते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने हमको अच्छे कार्य करने के लिए कहा है, इसलिए जो अच्छे कार्य हो सकते हैं उनका मार्गदर्शन में वो अच्छे काम करते जाते हैं, बुरा काम हमारी तरफ से हम कोई करते नहीं है। इसलिए हम हमारी मान्यता ये है कि प्रभुराम चौधरी जी भी उस समय थे तो कमलनाथ जी के जो लोग बैठे थे, मैं उदाहरण दे के बता सकता हूँ अलीराजपुर का, जब वहाँ के कलेक्टर ने वहाँ के ट्रांसफ़र करे बहुत बड़ी संख्या में, दो सौ तेईस स्कूल में एक भी शिक्षक नहीं है, तो वहाँ के कलेक्टर ने रोक लिया इनको, जाने नहीं देना, रिलीव नहीं करना। तो मुख्यमंत्री के निवास से, सी एम हाउस से एक बहुत बड़े आदमी का फ़ोन गया, उसका नाम भी मैं बोल सकता हूँ पर अच्छा नहीं बोलना। उस व्यक्ति ने फ़ोन करके कलेक्टर को कहा कि यदि आप इनको रिलीव नहीं करोगे तो हम आपको रिलीव कर देंगे, आपकी तैयारी करो। तो वो क्या करे वहाँ का कलेक्टर, इसलिए उस समय के मुख्यमंत्री और उनकी टीम की गलती थी और हमारे मुख्यमंत्री ने साफ कह दिया है कि कोई भी स्कूल हमारे कारण खाली, ट्रांसफ़र के कारण खाली नहीं होना चाहिए और जहाँ कमी है उसको हम बहुत जल्दी अगले सत्र से सब चीज़ें आपको दिखेगी नहीं, उसको हम ठीक करने वाले हैं।
आपने अलीराजपुर की बात की, वो ट्राइबल क्षेत्र है और आ, सबसे ज़्यादा जो अगर आ, सरकारी स्कूल का कोई उपयोग करता है तो वो ट्राइबल और अनुसूचित जाति जनजाति के साथ साथ गरीब वर्ग का व्यक्ति करता है, गरीब वर्ग के बच्चे जाते हैं। तो और इनका जो ड्रॉप आउट रेट है वो भी रहता है। इन सब को लेकर क्या कुछ तैयारी है सरकार की कि ये
हमने हम इसीलिए क्योंकि हमने अभी आंकड़ा निकाला था, जब पहली कक्षा में सौ विद्यार्थी एडमिशन लेते हैं, आठवीं में जाते जाते उनसठ हो जाते हैं और जब वो बारहवीं तक जाता है तो मात्र सत्रह विद्यार्थी पास होते हैं।
हम्म
ये हमारे मध्य प्रदेश का औसत वो निकलता है। अब इसको ठीक करना है और ठीक करना है तो शिक्षक अच्छे होना चाहिए। इसलिए हमने जिस प्रकार राष्ट्रीय शिक्षा नीति में अपेक्षा की है टीचर एजुकेशन, और टीचर एजुकेशन मतलब केवल टीचर एक्सपर्ट होना नहीं है, बहुत अच्छा गणित का नॉलेज है, बहुत अच्छा विज्ञान का नॉलेज है, बहुत अच्छा अंग्रेजी का नॉलेज है, लेकिन वो स्कूल में नहीं जाएगा, क्लास ही नहीं लेगा, तो उस अच्छे टीचर का कोई उपयोग नहीं है। फिर बहुत अच्छा टीचर हो सकता है विषय को देख करके, लेकिन बाकी उसका आचरण व्यवहार हमारे सामाजिक दृष्टिकोण से भिन्न होगा, तो क्लास में बच्चे उसके साथ नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ सब प्रकार से शिक्षक आदर्श होना चाहिए, ये कल्पना है भारत की। इसलिए हम इस नई व्यवस्था में टीचर एजुकेशन का हम ज़रूरत लगी तो उसका जो बी एड और इसके जो वो चलते हैं उन सबका हम सिलेबस को भी चेंज करेंगे।
लेकिन मतलब कहीं ना कहीं एक अगर सामान्य तौर पर अगर बात करें तो अब आज़ादी से लेकर अभी तक सत्तर साल के करीब हो गए हैं और कांग्रेस की सरकारें भी रही हैं, पिछले पंद्रह साल भाजपा की सरकार भी थी मध्य प्रदेश में, उसके पहले भाजपा की भी सरकारें नहीं हैं, लेकिन एक जो समग्रता के साथ जो सुधार होना चाहिए एक बहुत लंबी प्रक्रिया जैसी लगती है।
नहीं, क्या है कि देश भर की जो पॉलिसी थी, सही बात तो है कि आज़ादी के बाद ही राधा कृष्णन आयोग आज़ादी के समय बना था। उस राधा कृष्णन आयोग की यदि सिफारिश मानते हैं, वो नहीं मानी गई। फिर उन्नीस सौ छाछठ में एक नीति आई, उसमें जो कुछ अच्छी बात थी उनका क्रियान्वयन नहीं किया गया। कोठारी आयोग आया, कोठारी आयोग में बहुत अच्छे अच्छे सुझाव थे, उसको क्रियान्वयन नहीं किया गया। छियासी में राजीव गांधी ने खूब चर्चा की थी, नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति को लेकर उन्नीस सौ छियासी में, लेकिन उसमें केवल एक काम दिखता है, जवाहर विद्यालय। उसके अलावा उस शिक्षा नीति का नीचे तक कहीं कुछ नहीं है। इसलिए उसका क्रियान्वयन का पार्ट अच्छे सुझाव थे, लेकिन क्रियान्वयन का पक्ष कमजोर था। और क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर जब शिक्षा नीति का विचार होता है तो राज्य भी उससे बंधे होते हैं। राज्य कुछ अपने कर सकते हैं, वो राज्यों को स्वतंत्रता है उतनी, लेकिन वो भी शायद पूरे देश भर में भी नहीं हुआ, ऐसा मध्य प्रदेश में भी नहीं हुआ। उसके लिए कहीं ना कहीं हम सबकी कमजोरी थी कि हम शिक्षा व्यवस्था को जितना कुछ देना चाहिए था उतना समय के साथ दे नहीं पाए और बहुत पिछड़ गए। मतलब सचमुच में इतने पिछड़ गए कि जो एक स्वतंत्र होने के बाद किसी देश को सत्तर साल तक नई शिक्षा नीति एक उछाल के साथ दुनिया के सामने खड़ा करने होना वाला इंसान इससे बन सकेगा, ऐसा देश के लोगों में विश्वास पैदा कर दे, तो पहली बार हो रहा है कि शिक्षा नीति से विश्वास पैदा।
एक मध्य प्रदेश में जब अपन चर्चा करते हैं तो आपके पहले से बहुत एक मुद्दा चल रहा है, मिड डे मील और अंडा परोसा जाए या छीन ना परोसा जाए। कांग्रेस सरकार में भी पिछले शिक्षा मंत्री जो आपके थे उनके समय भी रहा था। क्या अब क्या सरकार क्या करने जा
नहीं, सरकार ने तय किया है कि हम किसी भी हालत में सरकारी स्कूलों में और आंगनबाड़ी में, हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि हम अंडे को नहीं परोसेंगे, यह हमारी नीति है। यदि किसी को है घर में परंपरा है तो घर में वो बच्चा करे, अंडे का सेवन करे, हमें उसमें आपत्ति नहीं, लेकिन स्कूलों में नहीं करेंगे। वो हमारे सरकारी भोजन का हिस्सा नहीं है, मध्यान्ह भोजन का हिस्सा नहीं है।
रही है? राम आपके पास हैं बिल्कुल, और राम मंदिर को लेके अभी बहुत चर्चाएं चल रही हैं। किस तरह का राम मंदिर होना चाहिए और जो जिस तरह की अब नई शिक्षा नीति और भारत के प्रकटीकरण की बात है तो राम भी कहीं ना कहीं बच्चों तक पहुंचेंगे, उनके आदर्श पहुंचेंगे।
देखिए, संविधान निर्माताओं ने जब भारत का संविधान लिखा तो उसकी जो मूल प्रस्तावना है उसमें राम का भी उल्लेख है। यानी इस देश से राम को कभी अलग नहीं कर सकते हैं। राम इस देश के उन, हम ईश्वर मानते हैं इसलिए हमारे लिए ईश्वर है, लेकिन उन महापुरुषों में हैं जिन्होंने इस देश के निर्माण में, इस देश की दिशा देने में, एक ऊंचाई देने में, आदर्श स्थापित करने में सबसे बड़ा योगदान भारत के लोगों को दिया है, जो हमारे सामने प्रेरणा का विषय है। इसलिए राम मंदिर अच्छा दिव्य बनना ही चाहिए। और राम मंदिर का ही केवल मंदिर बन जाएगा उतने तक सीमित नहीं है। राम के आदर्श हम उस स्थान से, अयोध्या से पूरे दुनिया को दे सकते हैं। और राम राज्य की वो कल्पना है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने जिस दिन अयोध्या में पाँच अगस्त को भूमि पूजन करने गए थे, उन्होंने एक वाक्य दे करके राम का संदेश दुनिया को दिया था, भय भी न होए न प्रीत। इसलिए ताकतवर देश का निर्माण करना ये हमारी भारत भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नीति है, हमारे देश की नीति है, नरेंद्र मोदी जी की नीति है। और इसलिए राम का यह आदर्श है कि ताकतवर राष्ट्र का निर्माण करना, उसी अनुसार राष्ट्र का निर्माण होगा, वही हम राम राज्य की कल्पना में आगे साकार करेंगे।
आप जो है संघ और बैकग्राउंड से भी हैं और आप ए बी वी पी में भी लंबे समय तक आपने काम किया है। आपने <laughs> एक एक लाइन बोली, भय बिनु होई ना प्रीत, तो भाजपा सरकारों से जो भय खाते हैं लोग, जो कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक के रूप में देख सकते हैं, कहीं ये वो भी इसको इसी तरह से देखते हैं क्या कि मोदी उनके मन में भय पैदा कर रहे हैं?
नहीं, ये भारत के नागरिक के प्रति भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट दृष्टिकोण है। हमारा देश का नागरिक किसी भी मत का होगा, किसी भी मत मतांतर का होगा, किसी भी पंथ का होगा, उसके साथ हम कोई भेदभाव नहीं करते हैं। हमारी जो सबसे अच्छी नीति जो देश के सब लोगों को लाभ दे रहे हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की, गरीबों को मकान देने का। आप उठा के देख लेंगे तो गरीबों के मकान जो बड़े बड़े शहर है सब में मुस्लिम समाज के लोगों के घर ज़्यादा बने हैं और उनको इतनी स्वतंत्रता है कि जब चुनाव आता है, जब वो भले ही कांग्रेस का झंडा लगाते हैं, लेकिन गरीब है तो उसका घर जरूर बन रहा है और बगैर भेदभाव के बन रहा है। कोई राजनीतिक हस्तक्षेप नहीं है, कोई किसी प्रकार का चयन करने में किसी का हस्तक्षेप नहीं है। और गरीब है तो गरीब है, किसी भी धर्म का होगा, किसी भी जाति का होगा, किसी भी पंथ का होगा, उसका मकान बनने का काम हो रहा है। उज्ज्वला गैस कनेक्शन हम जब हमने गरीबों को दिए, उसमें भी हमने किसी बहन के साथ ये भेदभाव नहीं किया कि ये इस तबके की है, इस धर्म की है। लेकिन कुछ लोग जानबूझ करके प्रोपेगेंडा खड़ा करना चाहता है। देखो, मैं उदाहरण देता हूँ। जब हमने कहा कि हमारे देश के लोगों को जो आज़ादी के समय महात्मा गांधी के नेतृत्व में जो आंदोलन चला था, उनका भी स्वप्न था कि हम भी स्वतंत्र भारत में श्वास ले सकेंगे। दे दुर्भाग्य से उस समय के लोगों ने देश का विभाजन स्वीकार कर लिया। अब देश का विभाजन स्वीकार कर लिया, वो जनता की गलती तो नहीं थी। विभाजन स्वीकार कर लिया, जो यहाँ रह गए यहाँ रह गए, जो पाकिस्तान चले गए पाकिस्तान चले गए। उस समय हमारे लोगों ने कहा कि नहीं, जो मुस्लिम यहाँ रह सकते हैं, वहाँ लोगों ने कहा कि आप जहाँ वहाँ हैं, हिंदू को भी वहाँ से इधर आने की ज़रूरत नहीं है, ईसाइयों को इधर आने की ज़रूरत नहीं, जैनियों को आने की ज़रूरत नहीं, वो भी धर्मनिरपेक्ष राज्य रहेगा पाकिस्तान भी। वहाँ की जनता की गलती नहीं थी। अब उनकी संतानों पर जो प्रताड़ना हुई, उनकी बहन बेटियों की इज्जत लूटी गई, उनकी संपत्ति लूट ली गई, उनको उस देश से भगा दिया गया। भारत की सरकार का क्या ये कर्तव्य नहीं बनता था? देश की आज़ादी के बाद जितने लोगों को बना यहाँ भगाया था उनको यहाँ की नागरिकता देना चाहिए थी।
इस आधार पर देना था कि इनको धर्म के आधार पर इनको वहाँ के राज्यों ने भेदभाव किया, वहाँ की सरकारों ने भेदभाव किया। महात्मा गांधी ने कहा था कि आपका देश है, आपको आप जब भी यदि आपको आना है तो आ, आ सकते हैं। वो लोग आ गए। इंदिरा गांधी ने भी सहानुभूति दिखाई, जवाहरलाल नेहरू ने भी सहानुभूति, लेकिन कानून बना करके उनको इस देश में रहने की और एक प्रकार से नैतिक रूप से अच्छा जीवन जीने की उनको यहाँ आज़ादी नहीं दी, उनको अधिकार नहीं दिए। वो अधिकार देने का काम हमारी सरकार ने, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया। हमने देश के किसी भी अल्पसंख्यक का पेट की रोटी छीन करके उनको देने का काम नहीं किया है। उनको तो स्वतंत्रता है, उस सी ए ए के कानून से कहाँ उनको तकलीफ होना चाहिए, लेकिन प्रोपेगेंडा खड़ा किया अनावश्यक, क्योंकि हम जानते हैं कि उन सब के पीछे जो ताकत है वो ताकत है दुनिया से घुसपैठ करके भारत को धर्मशाला बना दो। अब भारत धर्मशाला नहीं हो सकता है। भारत में रहने वाला नागरिक की हम पहचान भी करना चाहते हैं ताकि हाँ ये हमारे देश का नागरिक है। और क्यों नहीं करना चाहिए? दुनिया के सब देशों ने अपने देश के नागरिकों की पहचान कायम कर दी, हमारे देश में इस, इसका विरोध क्यों होता है? आज है उनको कोई तकलीफ नहीं है। इसका मतलब आप योजनाबद्ध तरीके से धर्म के आधार पर और दुनिया के लोगों को यहाँ बसाना चाहते हो ताकि यहाँ जातीय असंतुलन हो जाए। इसलिए भारतीय जनता पार्टी की तो स्पष्ट इसमें पहले से भी नीति, जनसंघ के समय से भी, अभी भी नीति है कि जो भारत के लोग हैं उनके लिए यहाँ नागरिकता है, वो यहाँ रहेंगे, चाहे वो किसी भी मत के किसी भी पंथ को हों, उनको इस देश में किसी प्रकार का हम किसी की आज़ादी नहीं छीन रहे। इस देश में जितनी धार्मिक आज़ादी है इतनी दुनिया के किसी देश में नहीं है साहब। चीन में धार्मिक आज़ादी नहीं है, रूस में धार्मिक आज़ादी नहीं है, यहाँ तक कि अमेरिका में भी कई बार धार्मिक आज़ादी पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। इस देश में तो सब स्वतंत्रता है, और इसके कारण से कई बार तो ऐसा लगता है कि ज़्यादा स्वतंत्रता है इस देश में। चीन में कोई रोड पर थूक नहीं सकता है, कचरा नहीं कर सकता है, अमेरिका में नहीं कर सकता है, भारत में सब कर सकते हैं। और आप कह दोगे तो मैं इस धर्म का हूँ इसलिए मुझे प्रताड़ित किया जा रहा है। ये ज़बरदस्त प्रोपेगेंडा किया जाता है, क्योंकि उनको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार देशनिष्ठ सरकार है, समाजनिष्ठ सरकार है। यहाँ सबके साथ न्याय की जो आ, हमारे प्रभु रामचंद्र जी ने अपने शासन में जो राम राज्य की कल्पना के समय उन्होंने सबको न्याय मिलेगा, सबको सम, समानता का उनको व्यवहार मिलेगा, समरसता युक्त यहाँ का समाज होगा, सबकी आर्थिक रूप से चिंता की जाएगी, सबकी स्वास्थ्य की चिंता की जाएगी। ये भगवान राम के राम राज्य में था, वो उसी प्रकार का राज्य हमारी सरकार चलाने का प्रयास कर रही है। चाहे मध्य प्रदेश में भी हम देखते हैं कि गरीबों को एक रुपये किलो गेहूं देने का काम, चावल देने का काम, दाल देने का काम सरकार बगैर भेदभाव के कर रही है। कोरोना में हमने बगैर भेदभाव के करा। तो केवल आरोप लगाना और ये कुर्सी के लिए लड़ने के लिए सब प्रकार के आरोप लगाते हैं कि किसी भी प्रकार से।
लेकिन जब लव जिहाद जैसे कानून आते हैं तो उन्हें फिर एक बार बोलने का
देखिए, लव जिहाद के नाम से कोई कानून नहीं है, धर्म स्वतंत्र संशोधन विधेयक है।
धर्म स्वातंत्र संशोधन अधिनियम,
हमारा ये कहना है कि आदमी को इतना तो अधिकार होना चाहिए, जब शादी करें तो वो वास्तव में कौन है, उसका नाम क्या है, उसका धर्म क्या है, उसकी मान्यताएं क्या है, वो छुपा करके हम शादी क्यों करना चाहते हैं, यही उसमें उस पर लागू किया है। और उसके कारण से बाद में बहुत सारे विवाद होते हैं, लोगों के तलाक होते हैं, कई सामाजिक संघर्ष की स्थिति बनती है, मनमुटाव होते हैं, इसलिए सामाजिक वो खड़ी होती है समस्याएं। इसके लिए सरकार ने निर्णय किया है।
आप आपका जो सामान्य प्रशासन विभाग भी आपका विभाग है और एक बहुत अच्छा एक कदम आप उठाने जा रहे हैं, गो नाइल, सब जगह गौ से जो मूत्र से जो फिनाइल बनेगा उससे सारा साफ सफाई होगी। क्या है ये?
देखो, भारत के पुराना जब हम अपने देश का इतिहास देखते हैं, हमारे गांव में सबसे ज़्यादा गोधन होता था, उसी की हम दीपावली पूजा करते थे। हम छोटे थे जब भी हमारे यहाँ दस गाय थी, भैंसें कम थी, गायों को ही हम पूजते थे। क्यों? गाय से दूध मिलता था, उसका घी बनता था, गोबर निकलता था, उस गोबर को हम खाद के रूप में उपयोग करते थे, रासायनिक खाद हम उपयोग नहीं करते थे। उस कारण से कई प्रकार की बीमारी जो फसल के द्वारा मनुष्य में आ रही है वो नहीं आती थी, हम सुरक्षित थे। लेकिन हमने दूसरे देशों की नकल करके इतना रासायनिक खाद इतना रासायनिक खाद डाल दिया खेतों में, गोबर वाले खाद की हम चिंता ही नहीं कर रहे हैं, और इसलिए हमने गांव की गाय की ओर उपेक्षा का भाव रख दिया, क्योंकि ये सोचते हैं कि गाय से तो कोई आमदनी नहीं होती है। और इसलिए हमने नीतिगत रूप से कि भाई गांव का गाय का संरक्षण कैसे होगा, तो सब प्रकार से भाई उसका गोबर उपयोगी है और अच्छे ढंग से खाद निर्माण किया जा सकता है, जैविक खाद बनाया जा सकता है, उसका दूध उपयोगी है। दूध में भी कई प्रकार के शोध हुए हैं जिससे कई प्रकार की बीमारियां नहीं होती। हार्ट, भैंस का दूध हार्ट पर असर करता है और गाय का दूध पियोगे तो कोई शरीर के लिए नकारात्मक वो पैदा नहीं करेगा। इस प्रकार से गोमूत्र बचता था, तो गोमूत्र गांव के लोग तो जानते थे। हमारे गांव में जब कभी भी कोई अच्छा कार्य करते थे, किसी जगह को पवित्र करना होती थी, तो हम गोमूत्र से छिड़काव करके करते थे, गोबर से लीप कर करते थे। तो एक प्रकार से गाय का चाहे गोमूत्र हो, गाय का गोबर हो, गाय का दूध हो, गाय का घी हो, गाय का सब कुछ, यहाँ तक कि उसके सींग भी कुछ न कुछ दवाइयों के या खाद के काम आते हैं। इस प्रकार से उसका संपूर्ण अंग शरीर आयुर्वेद को समर्पित होता है और इसलिए उस वो हमारे लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। ये जागरण करने के लिए, लोगों को जगाने के लिए गाय पालो, गाय का सब चीज़ उपयोगी है। आपको लगता है कि इससे आर्थिक नुकसान है तो आर्थिक भी फायदा आपको होगा। इसलिए पुराने ज़माने में गाय जिस गो अर्थतंत्र से जुड़ी थी उसी अर्थतंत्र से हम जोड़ना चाहते हैं। और इसीलिए हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने कहा कि भाई हमारी गौशाला है, वहाँ का जो गोबर है उसका क्या उपयोग हो सकता है, तो उसको तरह तरह के उपयोग हम सोचें, विचार करें, उनको बेचें, आमदनी होगी प्राइवेट गौशालाओं को भी, सरकारी गौशालाओं को भी। गौमूत्र है, गौमूत्र का उपयोग कैसे, तो गौमूत्र से लोगों ने प्रयोग करके, शोध करके उससे फिनाइल बनाने का काम प्रारंभ कर दिया। अब फिनाइल बन तो गई, समाज में उपयोग कोई नहीं करेगा तो फिर वो उसका नुकसान होगा, गौशालाओं को नुकसान भी होगा और जो निर्माण करने वाला व्यक्ति उसको भी नुकसान होगा। इसलिए हमने तय किया कि हम सरकारी कार्यालयों में गौमूत्र से बने हुए फिनाइल का उपयोग करेंगे, ताकि उन गौशालाओं को या जो उसका निर्माण करते हैं उनको आर्थिक रूप से फायदा होए और वो जो बनाने वाले लोग हैं वो किसानों से भी गौमूत्र लाए, गौशालाओं से भी गौमूत्र लाए। यानी एक प्रकार से हम गाय को अर्थतंत्र से जोड़ने के लिए गौ फिनाइल का, गौमूत्र से बनी हुई फिनाइल का हम उपयोग करने का निर्देश जारी किए गए हैं, जो सभी सरकारी कार्यालयों में शुरू हो रहे हैं।
ये अच्छा एक अच्छा कदम है, लेकिन कांग्रेस ने इस पे भी एक राजनीतिक आरोप लगाया है कि किसी कंपनी विशेष को फायदा पहुंचाने के लिए भाजपा का ये एक नया शिगुफा है।
देखो देखो फिनाइल में कोई एक बहुत बड़ी किसी कंपनी को विषय नहीं बनता है। फिनाइल तो एक सामान्य तकनीक से बनने वाली चीज़ है। कोई भी आदमी, आप और हम कोई भी थोड़े से साधनों में निर्माण कर सकते हैं। यदि गांव में दस लोगों ने मिलके कोई अपने सारा गोमूत्र ला करके किसी स्थान पर इकट्ठा कर लिया और उसका यदि किसी प्रकार का उपयोग करने का निर्णय कर लिया तो उसमें कमलनाथ जी को पेट में क्यों दुखना चाहिए? हमारी तो कोई ये सोच नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि कमलनाथ जी और कांग्रेस कभी भी इस देश के मान बिंदुओं को, इस देश की परंपराओं को, जो अच्छाई थी वो समाज के सामने नहीं आने देना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये देश गुलाम मानसिकता से रहे, इसलिए इन लोगों ने यहाँ के इतिहास को तोड़ा और इतिहास को ख़त्म करने की कोशिश की, भारत के गौरवशाली इतिहास को स्कूलों से हटाने का काम किया और सारी शिक्षा के क्षेत्र में जितनी गंदगी फैलाई है एक्सपर्ट लोग थे कम्युनिस्ट, सरकारें तो कांग्रेस की थी, निर्णय तो कांग्रेस को करना था। जब इस मध्य प्रदेश की धरती के मतलब मध्य प्रदेश के स्कूलों की पाठ्यक्रम में से गा गणेश का जो पढ़ाया जाता था उसको जब गा गधे का किया तो उस समय तो कांग्रेस की सरकार थी मध्य प्रदेश में। तो उनकी तो सोच ऐसी है कमलनाथ जी की और सारी कांग्रेस की, इसलिए उनके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं करें तो अच्छा है।
बहुत बहुत धन्यवाद मंत्री जी, आज आपने बहुत सारी चीज़ों के बहुत खुलकर जवाब दिए। और फेस ऑफ the week में आज हमारे साथ थे सामान्य प्रशासन और स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार जी, जिन्होंने हर बात बेबाकी से रखी और कहीं ना कहीं जो सत्तर साल में जो शिक्षा का स्तर बेहतर नहीं हो पाया उसके लिए सीधे तौर पर कांग्रेस को ही जिम्मेदार ठहराया है, कहीं ना कहीं क्रियान्वयन की जो कमी है उसको जिम्मेदार ठहराया है। तो ये भी अब भरोसा दिलाया है कि अब जो नई शिक्षा नीति है उसके तहत निश्चित तौर से एक बेहतर शिक्षा जहां मिलेगी स्टूडेंट्स को, तो साथ ही अच्छे शिक्षक भी तैयार होंगे और भाजपा कहीं ना कहीं इस दिशा में बेहतर कदम बढ़ा रही है आगे। और दिल्ली से भी उन्होंने एक दावा किया है कि दिल्ली से ज़्यादा अच्छी शिक्षा मध्य प्रदेश में होगी। और वहीं दूसरे सवालों को भी उन्होंने बेबाकी से जवाब दिए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मंत्री जी आपका।
नमस्कार, धन्यवाद आपको।
फेस ऑफ the week में अगले अगली बार अब हम फिर किसी खास हस्ती के साथ आपसे मिलेंगे। नमस्कार।